हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। एंड आज का जो टॉपिक है वो है फाइल सिस्टम्स। golang के अंदर हम फाइल्स को कैसे हैंडल कर सकते हैं, तो ये आज हम इम्प्लीमेंट करके उसके कॉरस्पॉन्डिंग ही हम कुछ लाइब्रेरीज हैं जो वो भी कवर करेंगे। इनबिल्ट लाइब्रेरीज हैं गाइस। इसके अंदर हम जो है फाइल्स को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, उनका नाम है वो कैसे रख सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है मैं इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। इसी के साथ जो है मैं कुछ जो लाइब्रेरीज हैं जो वो भी कवर करूंगा, उसी के साथ साथ मैं मेथड्स हैं जो उनके वो भी कवर करूंगा। तो इसका जो गिटहब रहेगा वो मैं पुश कर दूंगा आप लोगों को, ताकि जो है आप लोग उस गिटहब से कोड ले पाएँ एंड उसको देख पाएँ। तो चलिए अब बढ़ते हैं डेफिनेशन की तरफ। पहले मैं एक छोटा सा ब्रीफ दे देता हूँ आप लोगों को। golang के अंदर क्या है कि इनबिल्ट लाइब्रेरीज हैं जो कि क्या करती हैं, क्रिएट करती हैं फाइल्स अलोंग विद मतलब रीड राइट ऑपरेशंस के साथ। मतलब कि आप उसको फाइल को क्रिएट भी कर सकते हो, रीड एंड राइट भी कर सकते हो। अब कई लोग अगर कहेंगे राइट करना एंड क्रिएट करना दोनों सेम चीजें हैं, नहीं गाइस। क्रिएट करना मतलब आपने फाइल बनाई एंड उसके बाद उसके अंदर डेटा जो लिखा उसको क्या कहते हैं, राइट, मतलब किसी फाइल के अंदर राइट करना। तो इसी के रिगार्डिंग कुछ लाइब्रेरीज हैं जहां पे मैंने लिस्ट डाउन की गई हैं। Libraries like I O slash I O utils, मतलब कि इनपुट आउटपुट, मतलब जो भी अपने ऑपरेशंस होते हैं वो, एंड उसके रिगार्डिंग ओ एस के ऑपरेटिंग सिस्टम के कुछ फीचर्स ये मतलब हमें अलाउ कर देता है। बफर डॉट I, इससे क्या होता है कि हमारा जो सी पी यू का परफॉर्मेंस है वो बढ़ जाता है। ये गाइस इंटरव्यू लेवल का क्वेश्चन भी हो सकता है। अगर के मतलब इंटरव्यूअर ऐसे पूछता है कि अगर मेरे पास मान लो कि एक जी बी का फाइल है और उसको आप कैसे रीड करोगे, लाइक उसके पास क्या है, एक जी बी का फाइल है, तो इसको आपको क्या करना है, रीड ऑपरेशन करना है, रीड जो ऑपरेशन है वो करना है। तो वो आप कैसे करोगे, तो उसके लिए आप उसको बोलोगे कि हम मैं बफेओ जो फाइल है और सॉरी जो लाइब्रेरी है वो यूज करूंगा, बफेओ डॉट न्यू रीडर, इससे मैं क्या कर सकता हूँ, उस फाइल को रीड कर सकता हूँ। वो फाइल किस फॉर्मेट मतलब कैसे रीड होगी, क्योंकि ये बाय डिफॉल्ट कुछ बाइट्स को प्रोवाइड करता है, वो I think four thousand eighty six something कुछ होंगी बाइट्स। तो इसी ये बाइट्स को क्या करता है, बफर फॉर्म में कन्वर्ट करके उनको रीड करता है। तो इसी वजह से जो है वो सी पी यू की जो परफॉर्मेंस है उसको बढ़ा देता है। तो आप लोगों का एक इंटरव्यू जो क्वेश्चन है वो क्लियर हो गया है एंड आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी मैं I thought समझ रहा हूँ कि वो हाई हो चुका होगा। तो अभी जो इसके कुछ मेथड्स हैं जो वो भी हम यहाँ पे कवर कर लेते हैं। ओ एस लाइब्रेरी के कॉरस्पॉन्डिंग क्या है, एक क्रिएट है। इससे क्या है कि हम फाइल जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, मतलब हमें कोई दिक्कत नहीं होगी फाइल क्रिएट करते टाइम पे। और दूसरा जो है वो आई ओ यूटिल्स के अंदर है। आई ओ यूटिल्स के क्या, क्या है कि भी हम फाइल को रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं। एंड उसी के बाद बफे के रिगार्डिंग तो मैंने आप लोगों को अभी बताया है कि हम उससे क्या है कि फाइल रीड कर सकते हैं कि हमारी जो सी पी यू की परफॉर्मेंस है वो बढ़ जाए। अभी आशा करता हूँ आप लोगों को जो ये चीज़ें हैं छोटी छोटी सी ये कवर होगी होंगी, समझ में आ चुकी होंगी। तो अभी हम इसकी जो है इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे।
अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने क्रिएट फाइल का जो है एक फंक्शन लिखा हुआ है, उसी के कॉरेस्पॉन्डिंग हम पहले जो है हमारा जो लाइब्रेरीज हैं वो यहाँ पे मैंने इंक्लूड कर ली हैं। एफ एम टी फॉर्मेटिंग के लिए लॉग्स, मतलब जो लॉग है ये भी एक इनबिल्ट लाइब्रेरी है गाइस, ये लॉगिंग के लिए होती है कि अगर हमें लॉग प्रिंट करवाना है तो। तो यहाँ पे एक और लाइब्रेरी है जो ओ एस अभी मैंने डिस्कस की थी, तो वो भी मैंने यहाँ पे इंक्लूड करवा लिया है। उसी के साथ अभी हम लाइन बाय लाइन जो है हर एक को पढ़ेंगे, उसके बाद इसको टेस्ट करेंगे। F M T dot print L N मतलब यहाँ पे मैंने एक लॉग लगाया है कि मैं क्या बता रहा हूँ कि भाई मैं यहाँ पे golang के अंदर फाइल जो है राइट करने वाला हूँ। उसके बाद मैंने ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ एक कमांड चलाई है कि ओ एस भाई एक क्या कर दो, मेरी एक फाइल क्रिएट कर दो, किस नाम से, file dot T X T. अब ये क्या करता है, फाइल नेम लेता है, उसी के साथ दो चीजों को रिटर्न करता है, स्टार मतलब pointer of O S dot file and उसके बाद एरर। तो ये चीजें यहाँ पे हमने वेरिएबल के अंदर ले ली। अगर यहाँ पे कोई भी एरर होगा तो हम उसको यहाँ पे लॉग फैटल करवा लेंगे। ये फैटल एफ क्या है कि किसी भी एरर को जो है फॉर्मेट करने के लिए, उसके बाद ये यहाँ से मतलब इसका कनेक्शन जो है वो काट देगा। मतलब हम इसको इसके साथ कंसीडर कर सकते हैं ओ एस डॉट एग्जिट। तो ये क्या करता है बेसिकली ये इसको ब्रेक कर देगा, मतलब कि इसके बाद जो है हमारा कंट्रोलर है जो वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। उसके बाद अगर फाइल हमारी क्रिएट हो जाती है, हम हमने क्या कर लिया, अभी फाइल तो क्रिएट कर ली, अब फाइल को क्लोज भी करना है। क्यों, अभी हम उसके अंदर राइट भी करेंगे और उसके बाद जो है हम उसको बंद भी करेंगे, क्योंकि राइट करने के बाद हमें फाइल जो है वो बंद करनी बहुत ज़रूरी है। अगर मैं मान लो अभी कोई गेम खेल रहा हूँ तो मैं गेम ऐसा तो नहीं ना चलती छोड़ देता हूँ, अभी क्या होगा मैं उसको बंद भी करूंगा। तो वैसे ही हमने क्या किया, यहाँ पे फाइल को बंद किया हुआ है। डेफर का मतलब क्या है कि वो डिले करेगा कि फाइल को जब उसका ऑपरेशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद वो क्या है उसको बंद कर देगा। तो उसी के बाद हमने क्या बोला हुआ है, इसी वेरिएबल के साथ हमने ओ एस जो है, यहाँ पे हम फंक्शन के अंदर चले जाते हैं क्रिएट के अंदर, इस फाइल के साथ हमारे पास क्या है कुछ मेथड्स आते हैं, तो वो मेथड्स को हमने यहाँ पे एक्सेस किया हुआ है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं राइट स्ट्रिंग, तो उसको हम जो है यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे इसने मेथड जो है दिया हुआ है राइट स्ट्रिंग, वो देख सकते हैं आपके स्टार फाइल का है। तो हमने जो वेरिएबल इधर बनाया था वो किस टाइप का था, स्टार फाइल का, मतलब ओ एस पैकेज के अंदर स्टार फाइल, तो वही है। ये यहाँ पे क्या कर रहा है, उसी मेथड को यहाँ पे एक्सेस कर रहा है। उसके अंदर हमने क्या दिया हुआ है, एक स्ट्रिंग दी हुई है welcome to channel go guru and उसके बाद एक क्यूट सी स्माइली है जो आप लोगों के अभी चेहरे पे आ रही होगी। तो उसके बाद अगर उसके दौरान राइट करते के दौरान कोई भी एरर आया तो यहाँ पे हमारा कंट्रोलर है वो जो ब्रेक हो जाएगा। उसके बाद क्या है कि यहाँ पे जो स्ट्रिंग है हमने बोल दिया कि भाई हमारा जो राइट है वो सक्सेसफुली हो चुका है, फाइल नेम ये रहा एंड कितनी उसने बाइट है जो वो राइट की हैं वो यहाँ पे आ जाएंगी। उसी के साथ जो है डेफर जो है उस फाइल को बंद कर देगा। तो चलिए अभी इसकी जो आउटपुट है वो हम जल्दी जल्दी देख लेते हैं ताकि हम जो है इसे अच्छे से टेस्ट कर पाएँ। Go run main dot go.
तो इसने क्या बोला कि भाई राइटिंग टू golang, मतलब वही बात कि golang के अंदर मैं कोई फाइल राइट कर रहा हूँ तो हमने नाम बताया था, वही नाम इसने बताया है। उसी के साथ हमने क्या किया, जो थर्टी फाइव बाइट्स हैं इसने राइट किए हैं। अभी हम देख लेते हैं, यहाँ पे हमने वही जो स्ट्रिंग दिया था वही एज it is इसने क्या कर दिया, राइट कर दिया। अगर मैं इसके अंदर वो स्ट्रिंग को जो है चेंज कर दूं, मतलब यहाँ पे मैं क्या है welcome, इसके साथ उसके आगे मैं बहुत सारी कुछ ऐसी रैंडम स्ट्रिंग लिख दूं, उसके बाद जो है इसको रन करूं, तो वो देखो गाइस बाइट्स जो हैं वो चेंज हो चुकी हैं। लास्ट टाइम क्या बाइट्स थी, थर्टी फाइव बाइट्स थी, अभी क्या हो गया फिफ्टी फोर बाइट्स जो हैं वो यहाँ पे हमें दिख रही हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी जो आउटपुट है वो चेंज हो चुका है। तो इस फाइल को मैं कर देता हूँ बंद। अभी हम इसको प्रोग्रामेटिकली है जो वो रीड करेंगे, उसी के कॉरस्पॉन्डिंग मैंने एक और फंक्शन जो है यहाँ पे बनाया हुआ है रीड का। मैं इसको पहले अनकमेंट कर लेता हूँ ताकि जो है हम इसकी आउटपुट है वो देख पाएँ। अब क्रिएट वाले को मैं क्या कर देता हूँ कमेंट, क्योंकि हमने क्रिएट वाला जो है वो देख लिया है। अगर हम अभी इसको रीड करेंगे, अभी हमने यहाँ पे फाइल नेम है जो वो दे दिया है। फाइल नेम के बाद हमने जो यहाँ पे एक लाइब्रेरी है जो वो ऐड हुई है, अभी मैं टर्मिनल जो है बंद कर देता हूँ। आयो स्लैश आयो यूटिल जो यहाँ पे लाइब्रेरी ऐड हो चुकी है रीड राइट के लिए, मतलब रीड कर रहे हैं बेसिकली अभी ये तो हम अभी हमारे पास जो है बहुत छोटा डेटा है, बहुत कम डेटा है, उसको हम आयो यूटिल के साथ रीड कर रहे हैं। अगर आप लोग जो है बहुत बड़े डेटा के साथ, मतलब बहुत बड़ी फाइल के साथ डील कर रहे हैं, तो आप उसको हमेशा किसके साथ रीड करें, बफे डॉट न्यू रीडर के साथ जो है रीड करें, क्योंकि उससे क्या होता है सी पी यू की परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिलेगी। तो यहाँ पे मैंने क्या बोला, यहाँ पे कि मैं golang के अंदर अब क्या कर रहा हूँ, रीड कर रहा हूँ। फाइल नेम ये रीड करना है, आयो डॉट you मतलब I O util dot read file, मतलब ये फाइल रीड कर लो एंड डेटा है जो वो यहाँ पे ले आओ। अगर डेटा नहीं आया मतलब ये बाइट फॉर्म में आएगा, अगर डेटा नहीं आया मतलब फाइल रीड करते के दौरान उसको फाइल नहीं मिली, कुछ भी यहाँ पे एरर आ गया, तो वो क्या करेगा, यहाँ पे पैनिक कर देगा कि भाई मेरे को फाइल नहीं मिली, फाइल नहीं मिली। तो आप जो है इसको डिस्प्ले कर दो कि भी जो आप फाइल रीड करना चाहते हैं उसका कुछ रीजन है, उसकी वजह से वो फाइल नहीं रीड हो पाई। ठीक है भाई, हमने मान लिया आपकी बात। उसके बाद हमने क्या किया हुआ, यहाँ पे फाइल नेम जो हमने दिया था वो बता दिया, कितनी बाइट्स उसने रीड की हैं वो बता दी, एंड उसके अंदर क्या डेटा था वो यहाँ पे बता दिया है। तो अभी हम इसको जो है रन कर लेते हैं एक बारी, जल्दी जल्दी से आउटपुट जो है देख लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या हुआ, रीडिंग डेटा फ्रॉम golang, मतलब जो भी है कि रीड कर लिया हमने golang से डेटा। कौन सी फाइल रीड की, फाइल डॉट टेक्स्ट, उसके अंदर कितनी बाइट्स थी गाइस, ऊपर कितनी थी, फिफ्टी फोर थी, तो फिफ्टी फोर यहाँ पे बताई। और उसी के साथ साथ इसने वही डेटा प्रिंट कराया जो उस फाइल के अंदर था। ठीक है गाइस, आशा करता हूँ आप लोगों को ये चीज़ जो है समझ में आ चुकी होगी। अब कोई कईयों के मन में डाउट होगा कि फाइल नेम क्या था, चेंज कर दो उसको, ऐसे कर दो, वो ठीक कर दो। ठीक है भाई, मैं इसको चेंज कर देता हूँ। मैंने इसको कोई रैंडम फाइल दे दी, तो ताकि जो लोग ये सोच रहे हैं कि मैं ऐसी ही ना आउटपुट प्रिंट करवा रहा हूँ, तो उन लोगों को पता चल जाएगा कि भी ये एरर दे भी रहा है कि नहीं दे रहा। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या आया, बड़े बड़े मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ पे रीडिंग फाइल उसने as it is log print कर दिया। उसने क्या बोला कि इस नाम की कोई चिड़िया है ही नहीं हमारी डायरेक्टरी में, तो मैं इसको रीड कहाँ से कर दूँ। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ चुकी होगी। इसी दौरान अगर आप कोई रैंडम मतलब अपने कोई स्पेसिफिक नाम से फाइल जो है क्रिएट करना चाहते हैं तो आपको क्या देना है, यहाँ पे वो फाइल का नाम देना है A B C dot T X T. अगर मैं अभी रन करूंगा कमांड को तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, A B C dot T X T का जो फाइल है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका होगा। तो आप लोग देख सकते हैं इसका वही आउटपुट आया और उतनी ही बाइट्स उसने यहाँ पे जो है वो लिख दी हैं, राइट कर दी हैं। तो ये हो गया गाइस इसकी हैंडलिंग, मतलब हम file system को कैसे हैंडल कर सकते हैं golang के अंदर, किन किन लाइब्रेरीज के साथ हम जो है इसको कवर कर सकते हैं। इंटरव्यू लेवल के क्वेश्चंस भी हैं जो वो भी मैंने इसके अंदर कवर किए हैं। ये सारा पीस ऑफ कोड आपको मैं गिटहब पे डाल के दे दूंगा, लिंक जो होगा वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप लोगों को। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये पूरी वीडियो समय में आ चुकी होगी। लाइक दें, कमेंट्स करके बताएं वीडियो कैसा लगा, अगर कोई डाउट है तो भी मेरे को कमेंट करके बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार ऐसे ही बांटते रहें, वीडियो को हो सकता है जितना भी जितना शेयर करते रहें। Thank you for watching guys.